नमस्कार दोस्तों, ईश्वर सदैव आपका भला करे और आपकी झोलियाँ ईश्वर के आशीर्वाद से हमेशा भरी रहें। तो दोस्तों, आज बात करेंगे dhanrekha, जिसे Shani rekha भी कहते हैं, bhagyarekha भी कहते हैं, उसके संबंध में। देखिए, सबसे पहले जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ होती है हमारे हाथ में, वो dhanrekha से भी ज़्यादा ज़रूरी होती है हमारी जीवन रेखा। जो हमारी जीवन रेखा होती है वो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यदि वो निर्दोष है, मतलब उसमें कटे फटे के निशान नहीं हैं, हाथ का रंग गुलाबी है, तो सबसे ज़्यादा बेहतरीन होती है। क्योंकि यदि आपके पास जीवन है तो आप सबसे सही तरीके से धन भी कमा सकते हैं और उस धन का उपयोग भी कर सकते हैं। दूसरी बहुत महत्वपूर्ण हो रेखा जो होती है वो होती है आपकी मस्तिष्क रेखा। बुद्धि का होना बहुत ज़रूरी है। यदि आपके पास बहुत धन हो लेकिन दिमाग ही ना हो, या आपका दिमाग ही सही ढंग से काम ना कर रहा हो, तो वो धन भी व्यर्थ हो जाता है या किसी के द्वारा लूट लिया जाता है। और एक रेखा और है जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, वो होती है हमारी हृदय रेखा। हृदय रेखा हमारे भावनाओं को, हमारे इमोशंस को और बहुत सारे जीवन के अन्य घटनाओं को भी हम हृदय रेखा के माध्यम से जानते हैं। तो जो ये तीन रेखाएं हैं, ये अगर निर्दोष हैं, कटी फटी नहीं हैं, तो निश्चित रूप से ऐसा व्यक्ति भाग्यवान होता है, चाहे उसके हाथ में dhanrekha ना भी हो। मैंने बहुत सारे ऐसे हाथ देखे हैं कि हाथ का कलर बहुत अच्छा है, ये जितने पर्वत हैं ये सारे अच्छे उठे हुए हैं, लेकिन bhagyarekha dhanrekha नहीं है। तो क्या वो धनवान नहीं है? बहुत पैसा है, लेकिन क्यों dhanrekha की इम्पोर्टेंस है? क्योंकि जो dhanrekha होती है वो ये बताती है कि व्यक्ति धन कमाने के लिए प्रयास कितना करेगा। ऐसे व्यक्ति जिनके हाथ में dhanrekha नहीं होती है वो बहुत ज़्यादा इच्छुक या बहुत ज़्यादा प्रयास नहीं करते हैं। उनको बिना प्रयास के आपके यहाँ बहुत कम प्रयास में ही धन आसानी से प्राप्त हो जाता है, क्योंकि जो उनका हाथ होता है वो स्वयं, खासकर पर्वत यदि अगर अच्छे हैं, मतलब ये जो पर्वत हैं उंगलियों के नीचे, ये अच्छे उठे उभरे हुए हैं, हाथ का रंग गुलाबी है और पर्वत अच्छे हैं, हाथ की लंबाई चौड़ाई बहुत अच्छी है, तो ऐसा व्यक्ति के पास यदि dhanrekha नहीं भी हो तो भी ऐसा व्यक्ति बहुत ज़्यादा बार धनवान देखा गया है। और कितनी बार ऐसा भी देखा गया है कि जो बहुत गरीब व्यक्ति हैं उनके हाथ में dhanrekha तो होती है लेकिन उनके पास धन नहीं होता। तो इसके बारे में कहा गया है कि जिस व्यक्ति के हाथ में अच्छी Shani rekha होती है, ऐसा व्यक्ति धन संपत्ति जीविका के लिए निरंतर मानसिक रूप से प्रयत्नशील होता है। हो सकता है कि धन कमाने के साधन उसके पास ना हो, वातावरण नहीं हो, लेकिन ऐसा व्यक्ति धन कमाने के लिए हमेशा इच्छुक रहता है। जिस भी जगह वो होता है वहाँ से वो प्रयास करता है। और ख़ासकर यदि सूर्य रेखा अर्थात जो आपकी मिडिल फिंगर है उसके बगल वाली जो उंगली होती है जिसे आप अनामिका कहते हैं, इसकी जो रेखा होती है, अगर ये रेखा भी सपोर्ट कर दे या कोई और शुभ चिन्ह हो तो ऐसा व्यक्ति बहुत ज़्यादा धनवान हो जाता है। लेकिन आज का जो हमारा टॉपिक है वो है dhanrekha. देखिए, dhanrekha किसे कहते हैं? वो रेखा जो कि शनि पर्वत, अब शनि पर्वत क्या होता है, ये जो हमारी बीच की जो उंगली होती है इसे शनि आ, की उंगली कहते हैं। और ये जो इसका पर्वत होता है, अर्थात इसके जो नीचे का हिस्सा होता है, इसको हम शनि पर्वत बोलते हैं। तो जो भी रेखा इस लाइन को के साथ इस पर्वत की ओर जाती है, या अगर इसको दूसरे तरह से देखें उसको देखती है या उस तक पहुंच जाती है पूरी तरीके से, तो ऐसी जो रेखा होती है इसे dhanrekha कहते हैं। इसमें भी बहुत सारे वेरिएशंस हैं, एक वीडियो में इस चीज़ को पूरी तरह से सही नहीं समझाया जा सकता है, तो मैं इसके लिए दूसरा पार्ट भी बनाऊंगी। लेकिन आज सिर्फ हम विशेष धन रेखाओं के बारे में जानेंगे जो व्यक्ति को पर्याप्त रूप से धन प्रदान करती हैं। अब कि मैंने पहले भी कहा कि जीवन रेखा, साथ ही साथ मस्तिष्क रेखा और आपकी हृदय रेखा का अच्छा होना ज़रूरी है। पर्वतों में उभार अच्छा होना ज़रूरी है और साथ ही साथ रेखा कटी फटी ना हो, क्रॉस के चिन्ह ना हो, तो ऐसी रेखाएं जो होती हैं वो सबसे ज़्यादा बढ़िया फल देती हैं। लेकिन देखिए, ये इंसान का जीवन है, भगवान ने कोई भी ऐसा इंसान नहीं बनाया कि उसके जीवन में कष्ट ना आए। तो आप देखेंगे कि अनेकों राहु रेखाएं आ जाती हैं जीवन रेखा पे, Shani rekha पे बहुत सारे कट हो जाते हैं या कुछ रेखाएं काट जाती हैं। तो ये जीवन के वो फेज़ होते हैं जब व्यक्ति कठिनाइयों से गुजरता है। लेकिन यदि रेखा पूरी तरह से वहाँ पे ख़त्म नहीं होती और ऊपर की ओर चलती जाती है तो व्यक्ति उन कठिनाइयों का सामना करते हुए आगे बढ़ता जाता है। तो ये सबसे प्रमुख चीज़ होती है किसी भी रेखा के बारे में समझने के लिए। हाँ, लेकिन यदि आपकी जो भी रेखा है यदि वो बीच से ही टूट जाए और उसके नीचे खासकर क्रॉस का चिन्ह आ जाए, तो ऐसा जो समय होता है वो बहुत बड़ी दुर्घटना का होता है। और उसके बाद बिल्कुल भी कोई रेखा ना हो तो इस तरह का जो समय होता है वो बताता है कि जो व्यक्ति होता है उसके जीवन पर भी संकट आ सकता है। लेकिन यदि dhanrekha की बात की जाए तो यही प्रिंसिपल dhanrekha पे भी लागू होता है कि यदि कोई रेखा शनि पर्वत की ओर देख तो रही है, शनि पर्वत की ओर चल तो रही है, लेकिन यदि वो चलते चलते बीच में रुक गए और उसके बाद कोई भी रेखा नहीं हो, तो ये समय के बाद व्यक्ति धन कमाने के लिए बहुत ज़्यादा प्रयास करना छोड़ देता है या उसके पास जो भी होता है वो उसमें ही संतुष्ट रहने लगता है। क्योंकि देखिए, मैंने ऐसे बहुत हाथ देखे हैं, खासकर मेरी खुद की एक फ्रेंड का भी हाथ था जिसके जी जो भाग्य रेखा है सिर्फ यहाँ तक थी और उसके बाद कोई भाग्य रेखा नहीं है, लेकिन अब उसने इस उम्र को क्रॉस कर गई है। लेकिन उसके बावजूद ऐसा नहीं है कि उसका धन ख़त्म हो गया। ज़्यादा धन कमाने की लालसा उनके मन में नहीं है। उनके मन में है कि जो भी है हमारे पास हम उसमें ही संतुष्ट हैं। लेकिन यदि किसी व्यक्ति की dhanrekha इतनी लंबी है तो व्यक्ति जीवन के आखिरी पल तक प्रयास करता है और बहुत ज़्यादा धन अर्जित करता है। लेकिन इसमें और भी वेरिएशंस हैं जो मैं अब आपको समझाऊंगी। देखिए, यदि कोई भी रेखा, dhanrekha कलाई से निकलकर, आपके कलाई से निकलकर जीवन रेखा को बिना छुए, अब इस पिक्चर को एक बार फिर से बनाते हैं। मान लीजिए आपकी जीवन रेखा है और कोई रेखा कलाई से निकल रही है और बिना जीवन रेखा को टच किए हुए शनि पर्वत तक पहुंच जाए, तो ये जो रेखा होती है वो बताती है कि जो ऐसे व्यक्ति होते हैं उनका जो लक्ष्य होता है बिल्कुल निश्चित होता है, उद्देश्य निश्चित होता है और ये जीवन में निरंतर निरंतर प्रगति करते रहते हैं और आगे बढ़ते रहते हैं और धन भी पर्याप्त मात्रा में कमाते हैं यदि बाकी बताए हुए चिन्ह भी इनके हाथों में अच्छे हैं। लेकिन यदि चिन्ह खराब है, हाथ अच्छा नहीं है, तो भी ऐसा व्यक्ति धन कमाने के लिए प्रयासरत रहता ही रहता है और इसका जो लक्ष्य होता है वो बिल्कुल स्पष्ट होता है और इसके जो उद्देश्य होते हैं वो बिल्कुल सुनिश्चित होते हैं। अब एक भाग्य रेखा ऐसी होती है जिसे dhanrekha भी कहते हैं, जो कि चंद्र पर्वत से शुरू होती है। अब चंद्र पर्वत कहाँ है? ये हमारा जो हिस्सा होता है ये चंद्र पर्वत का होता है। अब एक रेखा ऐसी भी हो सकती है जो चंद्र पर्वत से निकलेगी और चंद्र पर्वत से निकलते हुए शनि पर्वत तक जाएगी। तो क्या बताती है ऐसे रेखा? ऐसी रेखा दो तीन चीज़ें बताती हैं। पहला, ऐसे व्यक्ति को बाहरी लोगों से सपोर्ट मिलता है काम में। कितनी बार ऐसा देखा गया कि शादी के बाद अर्थात ससुराल पक्ष से किसी व्यक्ति का या किसी महिला की वजह से भी ऐसा व्यक्ति तरक्की करता है। कितनी बार देखा गया है कि ऐसे व्यक्ति विदेश जाकर भी तरक्की करते हैं, क्योंकि चंद्र पर्वत से रेखा शुरू हुई है तो विदेश यात्राएं या विदेश से संबंधित कोई भी काम ऐसे व्यक्ति को बहुत ज़्यादा सूट करता है। लेकिन अगर रेखा की भावना को समझा जाए तो ये जो रेखा होती है वो ये बताती है कि ऐसा व्यक्ति जो होता है वो धन प्राप्त करने के साथ-साथ लोगों के बीच अपनी एक अच्छी रेपुटेशन बनाने की भी इसकी एक लालसा होती है। ऐसा व्यक्ति ये चाहता है कि समाज में उसकी इज्जत हो, लोग उसको अच्छे नज़रों से देखें और वो पूरी तरह से कोशिश करता है कि अनुचित चीज़ों का प्रयोग ना करके उचित तरीके से वो धन को कमाए। और यदि यह रेखा गहरी हो, स्पष्ट हो, कटे का चिन्ह ना हो, तो ऐसे व्यक्ति की इस तरह की इच्छाएं भी पूरी होती हैं। अब बात करेंगे एक दूसरी रेखा की। देखिए, अब सबसे पहले हम देखेंगे ये है आपकी जीवन रेखा। अब यदि आपकी जीवन रेखा के आ, से जो आपका भाग्य रेखा है वो वहीं से प्रारंभ होके जाए शनि पर्वत की ओर, तो ऐसे व्यक्ति का जो भाग्य है वो परिवार से जुड़ा रहता है या वो परिवार से जुड़कर भी कोई काम करता है। और स्वतंत्र पहचान उसकी तभी मिलती है जब वो रेखा थोड़ी सी जीवन रेखा से अलग होनी प्रारंभ हो जाती। तो उस आयु के बाद से वो व्यक्ति अपनी एक अलग पहचान, अलग काम भी करना शुरू कर देता है। और कभी-कभी ऐसा भी देखा गया है कि इस तरह की जो Shani rekha होती है वो अपने पूर्वजों के, मतलब उनके परिवार का जो भी काम है उसको भी और बड़ा बनाते हैं, उसकी बहुत सारी ब्रांचेस भी खोलते हैं। तो ये एक अच्छी रेखा मानी जाती है, परिवार से सपोर्ट की रेखा मानी जाती है। लेकिन अगर यही रेखा दूसरी तरीके से देखिए आप कि अंदर से शुरू हो, शुक्र पर्वत के अंदर से शुरू हो, तो इस तरह की रेखा बताती है कि व्यक्ति का जो आरंभिक वर्ष होता है वो पारिवारिक जिम्मेदारियों में फंसा रहेगा, जिसकी वजह से व्यक्ति तभी तरक्की पूर्ण रूप से कर पाता है या मानसिक रूप से स्वतंत्र रूप से काम कर पाता है जब ये रेखा जीवन रेखा को छोड़ती हुई ऊपर की ओर जाने लगती है। अर्थात जब तक जीवन रेखा से ये टच रहती है, जुड़ी हुई रहती है, उतने उम्र तक व्यक्ति परिवार और परिवार की जिम्मेदारियों से बंधा रहता है। और जब वो आगे की ओर उससे अलग होकर चलने लगती है तब व्यक्ति स्वयं स्वतंत्र निर्णय लेने लगता है। इसके अलावा एक बात और ध्यान रखिएगा कि कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आपकी Shani rekha के साथ कोई छोटी सी रेखा चंद्र पर्वत से आके मिल जाए, या चंद्र पर्वत की ओर देखे, या चंद्र पर्वत से कोई दूसरी रेखा इसको सपोर्ट करने लगे, तो ये स्त्री के वजह से भी सुख या स्त्री के सपोर्ट या पत्नी का सपोर्ट या आप कह सकते हैं बाहरी लोगों से सपोर्ट। और ख़ासकर माना जाता है कि विवाह के बाद ऐसे व्यक्ति का जो सौभाग्य है वो ज़्यादा बढ़ता है। विवाह के बाद ऐसे व्यक्ति, खासकर 28वें वर्ष के बाद से व्यक्ति धीरे-धीरे तरक्की करने लगता है और 36वें वर्ष के बाद से उसकी पर्याप्त रूप से तरक्की और उन्नति हो जाती है। और यदि ये जो रेखा है dhanrekha के साथ चंद्र पर्वत से जुड़ी हुई एक रेखा आ रही है और रेखा इसके बाद dhanrekha बिल्कुल स्पष्ट है, तो ऐसे व्यक्ति का जो संबंध है वो धनी परिवार से भी होता है और विवाह के बाद उसकी काफ़ी उन्नति देखी गई है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, लेकिन अन्य आगे वाली वीडियो में बहुत सारी धन रेखाओं के जो अन्य वेरिएशन उनके बारे में बताएंगे।
तो फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।